Hello everyone, welcome to The Exam Hub. आज हम अपना इडियम फ्रेज कंटिन्यू करते हैं। आज का हमारा फर्स्ट वर्ड है अबव बोर्ड। अबव बोर्ड होता है ऑनेस्ट और स्ट्रेट फॉरवर्ड। जो पर्सन बहुत ईमानदार होता है, जिसके अंदर कुछ भी मतलब छल वाली चीज़ नहीं होती, उसके लिए हम यूज़ करते हैं अबव बोर्ड, अबव बोर्ड। और जो स्ट्रेट फॉरवर्ड होता है, अपना पॉइंट स्ट्रेट फॉरवर्ड रखता है, मतलब बिना सोचे समझे जो उसका पॉइंट है उसको सीधे सीधे रख देना। इसका एग्जाम्पल है Gandhi ji was Gandhi ji was above board and hence had nothing to hide. Gandhi ji जो हैं वो अबव बोर्ड हैं, इसलिए उनके पास कुछ भी नहीं है छिपाने के लिए, मतलब अबव बोर्ड है, ऑनेस्ट है और स्ट्रेट फॉरवर्ड है। Next, Adam's ale. Adam's ale होता है प्योर वाटर, शुद्ध जल। In the remotest parts of Rajasthan people walk miles for Adam's ale. जो राजस्थान का जो रिमोट पार्ट है, जहाँ पे जितनी फैसिलिटीज़ नहीं है, या फिर वो वाला एरिया जहाँ पे रेगिस्तान है, पानी की कमी है, तो उनको बहुत दूर तक चलना पड़ता है एडम्स एल के लिए, मतलब शुद्ध जल के लिए, जो पानी पीने के लिए यूज़ किया जाए उसके लिए उनको माइल्स चलनी पड़ती है for Adam's ale. Next, add a new feather in one's cap, मतलब एक और अचीवमेंट को एक्वायर कर लेना, कोई नया सामान प्राप्त करना। Paramount coaching centre has added a new feather in its cap by starting Paramount reader publication. जो पैरामाउंट कोचिंग सेंटर है उसने एक और अपने कैप में फेदर ऐड कर लिया है पैरामाउंट रीडर, रीडर पब्लिके, पब्लिकेशन को स्टार्ट करके। Next word, add insult to injury, to harm as well as humiliate, मतलब जले पे नमक छिड़ने को, छिड़कने को बोलेंगे ऐड इंसल्ट टू इंजरी, मतलब अगर आपको, आपको चोट लगी है और आपने अपनी और इंसल्ट को भी ऐड कर लिया है। She has added insult to injury by returning the gift and sending a get lost note. मतलब उसने she has added insult to injury by returning, मतलब उसने ऐड कर दी इंसल्ट को, नमक, जले पे नमक छिड़क, छिड़क दिया, या उसने गिफ्ट भी वापस कर दिया और उस पर गेट लॉस्ट भी लिख दिया, मतलब उसने उसके जले पे नमक छिड़क दिया। Next, after one's own heart, similar to you, जो आपके जैसा ही हो। Seeing your incline, uh, inclination towards art and literature, I can say that you are clearly a person after my own heart. आपकी झुकाव देख के टुवर्ड्स आर्ट और लिटरेचर, आर्ट, आर्ट और लिटरेचर के आपका झुकाव देख के मैं ये कह सकती हूँ क्लियरली कि मैं आफ्टर मतलब आप मैं uh, आप और मैं सिमिलर हैं। After one's own hearts. An eye wash, an eye wash होता है दिखावा, अ प्रिटेंड, प्रिटेंड करना मतलब किसी चीज़ का दिखावा करना, उसके लिए हम यूज़ करेंगे an eye wash. The whole investigation was just an eye wash as no one was held guilty. वो जो जो भी इन्वेस्टिगेशन हो रही थी वो एक दिखावा था जिससे कि कोई गिल्ट मतलब। Next word an hair breadth escape, very narrow escape, बाल बाल बचना, बाल बाल बचना। He had he had a hair breadth escape when his bike skid on the oil drenched road. मतलब वो बाल बाल बच गया जब उसकी बाइक जो थी वो फिसल गई रोड पे, मतलब वो बाल बाल बच गया उसका very narrow escape, very narrow escape, a hair breadth escape. Next an old flame, an old flame क्या होता है? पुराना प्यार, long time love. Next word an old head on young shoulders, छोटी सी उम्र में समझदारी दिखाना, जैसे कि आप बहुत एक्सपीरियंस हो किसी चीज़ के लिए, तो ये हो गया an old head on young shoulders. As fit as a fiddle, as fit as a fiddle है strong and healthy. He feigned illness but I knew that he was as fit as fiddle. वो बीमार है लेकिन मुझे पता है कि वो स्ट्रॉन्ग और हेल्दी है। Next word assume airs, assume airs है बड़प्पन दिखाना। After becoming an IAS officer he has assumed airs, मतलब जब से वो आईएएस ऑफिसर बना है तो वो अपना बड़प्पन दिखाता है, सुपियोरिटी सुपियोरिटी दिखाता है, प्रिटेंड करता है सुपियोरिटी को। ये हो गया assume airs. At a stone's throw मतलब बहुत कोई चीज़ बहुत पास में है तो उसके लिए हम यूज़ करेंगे at a stone's throw. At large मतलब कानून की गिरफ्तार से दूर, एब्सकॉन्डिंग मतलब छिप, कानून से छिप जाना। Many terrorist at are at large and posing serious threat to the security of India, मतलब काफ़ी सारे जो टेररिस्ट हैं वो कानून से, कानून की गिरफ्त से दूर है, इसीलिए वो थ्रेट है इंडिया के लिए। एट लॉगर हेड मतलब टू बी एट स्ट्राइफ, शत्रुता की अवस्था। Congress is always at loggerhead with the BJP. जो कांग्रेस है वो हमेशा एनिमी या फिर शत्रुता की अवस्था में रहता है बीजेपी के साथ। एट नॉट मतलब असम्मान करना, टू डिसरिगार्ड और treat as of no importance, किसी का असम्मान करना, किसी की डिसरिस्पेक्ट करने को बोलेंगे एट नॉट। एट ओड्स मतलब असहमति दिखाना, डिसएग्रीमेंट दिखाना। Various political parties are at odds in the matter of women reservation bill. जब भी जब भी किसी वुमेन की रिजर्वेशन की बात आती है तो सब लोग, कुछ पार्टीज जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो डिसएग्रीमेंट दिखाती हैं, at odds in the matter of women reservation bill. Next at sea. At sea होता है ऐसे सिचुएशन जिसमें आप बहुत कंफ्यूज हैं, उलझन में हैं। He was at sea when he saw the question paper. जब उसने अपना क्वेश्चन पेपर देखा, ही वॉज एट सी, मतलब वो बहुत कंफ्यूज हो गया और उलझ गया। At sea, he was at sea. At one's beck and call मतलब एट सर्विस, आज्ञा में हाजिर होना। जब भी आप किसी के अंडर काम कर रहे हो तो आप उसके सर्विस में हो, मतलब उसके अंडर काम कर रहे हो, उसका आज्ञा में हाजिर हो, मतलब जैसे वो कहेगा आप वैसे ही कर रहे हो। The servants were always at the beck and call of the rich merchant. जो सर्वेंट्स होते हैं, जो काम कर्मचारी होते हैं, वो रिच मर-, जो रिच मर्चेंट्स होते हैं उनके बैक एंड कॉल में रहते हैं, मतलब एट वैन उनकी सर्विस में रहते हैं। नेक्स्ट बैक स्टेयर्स इन्फ्लुएंस होता है, इनप्रॉपर एंड प्राइवेट इन्फ्लुएंस, ऐसा प्रभाव जो असार्वजनिक हो एवं सही ना हो। He try to get a government job by back stair influence, मतलब वो जैसे कि मान लो आप पैसे दे के जॉब लेना चाह रहे हो गवर्नमेंट जॉब को, तो ये हो गया एक स्टेयर इन्फ्लुएंस, छिप छिप के कोई गलत काम कर रहे हो। Bad egg, a worthless person, ऐसा व्यक्ति जिसका जो बेकार है, मतलब अवांछनीय व्यक्ति। Often a prodigal son of a rich father becomes a bad egg for the society. कभी-कभी ऐसा होता है कि अमीर, जिसके पेरेंट्स बहुत अमीर होते हैं, लेकिन उनका जो बच्चा है वो बैड एग है सोसाइटी के लिए, एक वर्थलेस पर्सन है, मतलब वो सही नहीं है और ना वो कुछ ऐसा कर रहा है कि जिससे वो अपनी फैमिली की जो रिचनेस है उसको आगे बढ़ाए, मतलब वो एक बैड एग है सोसाइटी के लिए भी और अपनी फैमिली के लिए भी। Next is bandy words. Bandy words वो वर्ड्स होते हैं जिस पे टू आर्ग्यू, अगर आप आर्ग्यू कर रहे हो या किसी से ज़ुबान लड़ा रहे हो तो इसका मतलब होता है बैंडी वर्ड्स।
The two neighbours usually bandy words and create a lot of nuisance. मतलब जो हमारे नेबर्स हैं, दो नेबर्स हैं, वो बैंडी वर्ड्स का यूज़ करते हैं और शोर शराबा मचा देते हैं, मतलब आर्ग्यू कर लेते हैं, ज़ुबान लड़ाते हैं। बैंक अपॉन होता है डिपेंड ऑन, काउंट ऑन, जिस पे आप निर्भर हो उसको हम, उसके लिए हम यूज़ करेंगे bank upon. You can bank upon us at the time of need. आप हम पे भरोसा कर सकते हैं जब भी आपको ज़रूरत हो। Bank upon. Bated breath, holding your breath and in anxiety, चिंता इत्यादि से सांस रुकना। अगर आप टेंशन में हो तो आपकी सांस रुक जाएगी, मतलब सांस रुकना ऐसे नहीं कि मर जाओगे, लेकिन आपको टेंशन हो जाएगी बहुत ज़्यादा, आपको समझ नहीं आएगा आपको क्या करना है, तो ये होता है bated breath. We waited for the good news outside the delivery room with bated breath. हम बाहर वेट कर रहे थे डिलीवरी रूम के with bated breath, with anxiety और होल्डिंग योर ब्रेथ कि अब क्या होगा, क्या मतलब किसी भी चीज़ का क्या रिजल्ट आएगा, उसके लिए होता है bated breath. Next, caught red handed, मतलब किसी को क्राइम करते हुए, क्राइम कमिट करते हुए पकड़ लेना, रंगे हाथ पकड़ लेने को बोलेंगे caught red handed. Be in bad books of, be be in bad books होता है आउट ऑफ फेवर, कृपा पात्र ना। She is in bad books of her parents as she went to see a movie without informing them. मतलब उसने वो बिना बताए अपने पेरेंट्स के मूवी देखने चलेगी, तो she is in bad books, मतलब वो आउट ऑफ फेवर है अपने पेरेंट्स के लिए। Be in the bad order of मतलब to be out of favour, ये भी वही है, किसी किसी की बुराई बुरी राय में होना। A corrupt minister is always in bad order of the public. जो एक करप्ट मिनिस्टर है, करप्ट कोई भी पर्सन होता है, वो पब्लिक के लिए बैड ऑर्डर में रहता है, मतलब to be out of favour, जिससे वो अग्री नहीं करते या फिर जो बुरा है। Be in good books of मतलब be to be in kind favour. She is in good books of her employer as she is very efficient and hard working. मतलब वो अपने एम्प्लॉयर के लिए एक गुड बुक्स में है क्योंकि वो हार्ड वर्किंग है और वेरी एफिशिएंट है। Next, be in good order of to be in good favour. An honest minister is always in good order of the public. अगर कोई ऑनेस्ट मिनिस्टर है वो पब्लिक के लिए गुड ऑर्डर में रहेगा।
Be in the driving seat मतलब सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी तुम पे आ गई है, तो आप ड्राइविंग सीट पे हो। बी इन द ड्राइविंग, सारी जिम्मेदारियों का भार उठा रहे हो। बियर द पाम मतलब होता है टू बी विक्टोरियस, विजयी होना। Our school bore the palm in the dance competition held the district level. जो हमारे स्कूल ने विक्ट्री, विजयी रहा डांस कंपटीशन में, जो कि डिस्ट्रिक्ट लेवल पे था। Next word is beat the air. Beat the air होता है टू मेक यूजलेस एफर्ट्स, मतलब तुम व्यर्थ में ही प्रयास कर रहे हो। Trying to reform a hard core criminal is like beating the air, मतलब आप ट्राइंग टू, मतलब आप चाह रहे हो कि वो सुधर जाए, आप उसको समझा रहे हो कुछ चीज़ें, लेकिन किसी क्रिमिनल को, तो वो उसका मतलब है आप बीटिंग इन द एयर, मतलब आप यूज यूजलेस एफर्ट्स कर रहे हो क्योंकि वो तो सुधरने वाला है नहीं। Bed of roses. Bed of roses होता है an easy and comfortable situation. The life of the prince was a bed of roses. जो प्रिंस की लाइफ होती है वो बेड ऑफ रोजेज होती है, बहुत ईजी होती है, कंफर्टेबल सिचुएशन में हमेशा रहता है। तो ये हो गया bed of roses. Next, bee in one's bonnet. Bee in one's bonnet होता है go on talking about something which other people think is not important. जैसे मधुमक्खी होती है वो उस आवाज़ करती रहती है कंटिन्यू, तो मतलब वो लगातार बोलते रहे, कोई पर्सन जो लगातार बोलता जा रहा है बोलता जा रहा है, लेकिन उसका कोई इंपॉर्टेंस नहीं है दूसरे बंदे के लिए। She has a bee in her bonnet about recycling of waste material, मतलब वो वेस्ट मटेरियल को रिसाइकल करने के लिए बोले जा रही है, बोल, बोले जा रही है। तो ये हो गया bee in one's bonnet. Behind the scene होता है सीक्रेटली, छिपे रूप में। The minister is the mastermind behind the scene and the police are arresting small fries. जो मिनिस्टर है वो मतलब मास्टरमाइंड था उस चीज़ का, लेकिन जो पुलिस है वो अरेस्ट करे स्मॉल फ्राइज को, मतलब वो छोटे मोटे, मतलब जो मेन बंदा था उसको पकड़ने की जगह दूसरों को पकड़ रही है। Below the belt, below the belt होता है कि गलत तरीके से प्रहार करना किसी को भी, उसके लिए हम यूज़ करते हैं below the belt. Next, beside oneself, to to feel extremely nervous और वरिड। जब आप बहुत ज़्यादा टेंशन में होते हो, बहुत ज़्यादा वरी फील करते हो, तो उसके लिए हम करते हैं beside oneself. Before any exam I am beside myself. जब भी किसी भी एग्ज़ाम से पहले I am beside myself, मतलब बहुत ज़्यादा extremely nervous and worried. Beside the mark, to जज Beside the mark मतलब irrelevant. The जज didn't hear any argument that was beside the mark. जो जज था उसने ऐसा कोई भी आर्ग्यूमेंट को नहीं सुना जो कि इरेलीवेंट था। Between the Scylla and Charybdis मतलब बिटवीन टू ग्रेट डेंजर्स, मतलब आप एक ऐसी सिचुएशन में हो जहाँ पे जो बहुत डेंजरस सिचुएशन है। Example, she is between Scylla and Charybdis. If she obeys her mother-in-law, she will lose her job. If she doesn't, she will lo- she will lose her family. अगर वो अपनी मदर इन लॉ की बात सुनती है तो वो अपनी जॉब छोड़ देगी, अगर वो उनकी बात नहीं छोड़ सुनती तो वो अपनी फैमिली को छोड़ना पड़ेगा। बिड डेफियंस मतलब अवज्ञा करना, टू डिफाई करना। The army is bidding defiance defiance by going against the government. जो गवर्नमेंट के, जो आर्मी है वो गवर्नमेंट के अगेंस्ट जा रही है, मतलब वो बिडिंग डिफेंस कर रही है। बाइट द डस्ट मतलब हार जाना, टू बी डिफीटेड हार जाना। In every match the Pakistani team bit the dust. किसी भी मैच में इंडिया के साथ जब भी कोई मैच होता था पाकिस्तानी बिट द डस्ट मतलब वो हार जाती है। Next, blaze the trail. Blaze the trail है to be pioneer and make make path for other, दूसरों के लिए रास्ता बनाना। Only a man of iron can blaze the trail, मतलब एक ऐसा व्यक्ति जिसका आयरन है, मतलब मैन लाइक आयरन मतलब बहुत स्ट्रॉन्ग और ऐसा व्यक्ति जो दूसरों के लिए कुछ कर सकता है, दूसरों के लिए सॉल्यूशन दे सकता है, दूसरों के लिए रास्ता बना सकता है, तो उसके लिए हम बोलेंगे blaze the trail. Blessing in disguise वो होता है ऊपर से बुरी दिखने वाली पर वास्तव में अच्छी बात, कि उसको ऐसी ब्लेसिंग इन डिस्गाइज वो ब्लेसिंग होती है जो ऊपर से लगता है कि बहुत बुरी है लेकिन अंदर से अच्छी है। He missed the train but it was a blessing in disguise as a main as a train met with an accident. उसने उस ट्रेन को मिस कर दिया तो वो दुखी हो गया, लेकिन बाद में पता चलता है कि उस ट्रेन का एक्सीडेंट हो गया था, तो वो उसके लिए ब्लेसिंग इन डिस्गाइज होगी। ब्लो वंस ऑन ट्रम्पेट मतलब अपनी ही तारीफ़ करना, अपनी अपनी ही तारीफ़ करते रहना। Every political party always blows its own trumpet and denounce the other political parties. जो कोई भी पॉलिटिकल पार्टी वो अपने ट्रम्पेट जब बज, बजाती रहती है, मतलब अपनी ही तारीफ़ करती रहती है दूसरी पार्टी को गलत दिखा के। ब्लू स्टॉकिंग होता है an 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 अज एन एजुकेटेड इंटेलेक्चुअल लेडी, पढ़ी लिखी महिला के लिए हम बोलेंगे blue stocking. A blue stocking was a rarely found in medieval India. Medieval India में ब्लू स्टॉकिंग कम ही मिलती थी, मतलब पढ़ी लिखी महिला कम ही मिलती थी। बुक वॉर्म वो होता है जो किताबी कीड़ा होता है, बिब्ली बिब्लियोफिलिक पर्सन।
A bibliophilic person किताबी कीड़ा। She is not a book bookworm but still comes first. वो बुक वॉर्म नहीं है लेकिन फिर भी वो फर्स्ट आ जाती है। ब्रेक द आइस मतलब to break silence by speaking first. आप किसी भी ग्रुप में या कि, लोगों के बीच में बैठे हैं जिसमें सब चुप बैठे हैं, लेकिन यू ब्रेक द आइस मतलब आपने बातचीत स्टार्ट करी। ब्रिंग डाउन द हाउस मतलब भरपूर तारीफ पाना, receive great applause. The performance of the Lata Mangeshkar brought the house down मतलब लता मंगेशकर की परफॉर्मेंस इतनी अच्छी थी कि उनको बहुत सारी तारीफ मिली, brought the house down. Bring home मतलब टू एक्सप्लेन करना। I was unable to bring my views home before my parents. मैं अपने जो भी व्यूज़ होते हैं मैं अपने पेरेंट्स के सामने नहीं, उनको नहीं समझा सकता, उनको bring my views home, unable to bring my views home मतलब उनको नहीं समझा सकता। Bring to book, bring to book मतलब टू पनिश, सजा देना। The guilty should be brought to book मतलब ब्रिंग टू बुक मतलब ऐसी बुक जिसमें बहुत सारे रूल्स रेगुलेशंस और ये सब लिखा है कि क्या गलत है क्या सही है, किस गलती के लिए क्या पनिशमेंट मिलेगी। तो ब्रिंग टू बुक मतलब the guilty should be brought to book to punish, सजा देना, गिल्टी को सजा मिलेगी। ब्रिंग टू लाइट पता लगाना छिपी बात का। The CBI has brought many indiscrepancies to light in many high profile areas cases. मतलब सीबीआई ने बहुत सारे ऐसे केसेस को बाहर निकाल लिया, मतलब जो छिपे हुए थे इनका पता लगा लिया कि उसमें क्रिमिनल कौन था और क्या था। तो ब्रिंग टू लाइट मतलब ऐसे क्राइम का, क्राइम जिसको सॉल्व नहीं कर पा रहे थे लेकिन वो अब सॉल्व। हमारा नेक्स्ट वर्ड है ब्रोबीट। ब्रोबीट का मीनिंग होता है डराना। ब्रोबीट, ब्रोबीट का मीन है डराना, टू इंटिमिडेट, या फिर इसका मीनिंग है टू फ्राइटन और threaten somebody in order to make him और हर डू समथिंग। किसी को डराना, थ्रेटन करना, फ्राइटन करना समबडी, किसी को, ताकि वो उसके जो वो बोले वो वो करे, और ऑर्डर को फॉलो करे, मतलब उसको डर, डरा धमका के किसी से कोई काम कराना। The government must not browbeat the social reformers if they protest against any just law. Government को, सरकार को ब्रो बीट नहीं करना चाहिए, डराना नहीं चाहिए। जब कोई सोशल रिफॉर्मर किसी अनजस्ट लॉ, मतलब कोई अगर ऐसा लॉ है जो आपके अगेंस्ट में है और उसके लिए आप प्रोटेस्ट कर रहे हो, उसके लिए आप लड़ रहे हो, तो गवर्नमेंट को उसमें, गवर्नमेंट को उसमें डराना नहीं चाहिए, ब्रो, ब्रो बीट नहीं करना चाहिए। नेक्स्ट, बर्न वंस बोट, अपनी ही बोट में आग लगा लेना, मतलब पॉइंट ऑफ नो रिटर्न, वापसी का कोई रास्ता नहीं है, रा-, सारे रास्ते बंद हो चुके हैं। मतलब अगर आप जिस बोट में जा रहे हो उसी को आप बर्न कर लोगे तो मतलब पॉइंट ऑफ नो रिटर्न, वापसी का रास्ता बंद कर देना। By signing the agreement he burned his boat. Now he will have to work in the organization for 2 more years. उसने उस अग्रीमेंट पे साइन करके अपनी ही बोट पे बोट को बर्न कर लिया, क्योंकि अब वो इस ऑर्गेनाइजेशन से या फिर आप किसी भी कहीं पे काम कर रहे हो वहाँ से आप 2 साल तक नहीं निकल सकते। Next is by and by. By and by is gradually, धीरे धीरे। कुछ भी चीज़ अगर जो धीरे धीरे हो रही है प्रोसेस, मतलब धीरे धीरे उसका प्रोसेस हो रहा है, तो उसको हम बोलेंगे by and by. You will learn the norms of this organisation by and by. आप इस ऑर्गेनाइजेशन के जितने भी नॉर्म्स हैं, रूल्स हैं, रेगुलेशंस हैं, उनको धीरे धीरे जान जाओगे। You will learn it. Next, by and large. By and large is on the whole, संपूर्ण रूप से देखने पर। किसी को आप, किसी चीज़ को आप कंप्लीटली देख रहे हो, कंप्लीट जो मीनिंग देता है वो बाय एंड लार्ज देता है। My friend is by and large an honest person. मेरा जो दोस्त है वो एक ऑनेस्ट पर्सन है। बाय एंड लार्ज एक कंप्लीटली एक ऑनेस्ट पर्सन है, ऑन द होल, पूरी तरह से। Next, by dint of. By dint of is by means of, के बल पर। You can succeed by dint of hard work only. आप सिर्फ कब सक्सीड कर सकते हो, आपको कब सक्सेस मिल सकती है, तब जब, जब आप अपने, अ, मतलब हार्ड वर्क के बल पर, हार्ड वर्क के बल पर आप सक्सी-, सक्सेस को पा सकते हो। तो मतलब by dint of, by means of, और इसका मतलब है के बल पर, अपने बल पर कोई काम करना, ऐसे इसके लिए यूज़ किया जाएगा by dint of. Next, by fair और foul means, by any way right और रॉन्ग। किसी भी चीज़ को करना, चाहे वो गलत तरीके से चाहे वो सही तरीके से, आपको वो चीज़ करनी है तो आप बोलोगे by fair and foul means. Fair मतलब सही तरीका, फाउल मतलब बेकार तरीका। By any way right और रॉन्ग, सही या गलत किसी भी प्रकार से। He will try to get a job by fair और foul means but will ultimately lose his peace of mind. उसको जॉब चाहिए किसी भी तरीके से, तो ये हो गया बाय फेयर और foul means. By the rule of thumb, by the rule of thumb होता है अकॉर्डिंग टू प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस, व्यवहारिक रूप से। By the rule of thumb, by rule of thumb we must not allow children to take major decisions. हमें प्रैक्टिकल सोचना चाहिए। इसका मतलब by the rule of thumb मतलब कि आप अपने प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस से किसी को बता रहे हो कि आपको ऐसा करना चाहिए कि नहीं, मतलब आपने वो खुद चीज़, वो आप खुद, अ, उसको उस कंडीशन से या उस सिचुएशन से आप निकल चुके हो कि आप उसको अपना एक्सपीरियंस से उसको रोक रहे हो किसी को। तो हमें बाय रूल ऑफ थंब हमें, हमें अपने प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस से ये है कि हमें चिल्ड्रंस को अलाउ नहीं करना चाहिए कि वो कोई भी बड़ा डिसीज़न ले। Next, call a spade and spade. To be frank, मुंह पर बात कहना। Call a spade and spade मतलब किसी को भी मुंह पे कोई भी बात कह देना, चाहे उसको अच्छी लगे चाहे बुरी लगे, अगर वो बात सही है तो। He never hesitate in calling a spade a spade and hence he was a has a few friends. वो खुलकर अपनी बात कह देता है, इसीलिए उसके कम दोस्त हैं। कोई भी, कोई भी पर्सन अगर किसी से खुलकर कुछ भी बोल दे, चाहे वो सामने वाले को गलत लगे या सही लगे, उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तो उसके दोस्त भी कम ही मिलते हैं। तो ये है, he never hesitate in calling a spade and a spade, hence he has new friends. यहाँ पे कॉल अ स्पेड एंड की जगह ए आना चाहिए, एंड हटा देना, call a spade a spade. Next is call names. Call names मतलब अब्यूज़ करना, गलत भाषा का प्रयोग करना और गाली देना, ये हो गया call names. He has a bad habit of calling names. उसकी एक एक गंदी आदत है कॉलिंग नेम्स की, मतलब किसी को अब्यूज़ करने की, गलत बोलने की। Next, capital punishment. Capital punishment होती है डेथ पेनल्टी, मौत की सज़ा। Capital punishment should be abolished as it is the cruelest, cruelest form of punishment. Capital punishment को ख़त्म कर देना चाहिए क्योंकि वो सबसे खतरनाक पनिशमेंट है। तो कैपिटल पनिशमेंट क्या हो गया? Death penalty. Next word, carrot and stick policy. Carrot and stick policy क्या होती है? जिसमें रिवॉर्ड भी मिलता है और पनिशमेंट भी मिलता है। रिवॉर्ड एंड पनिशमेंट पॉलिसी, इनाम और सजा की policy. The multinational companies adopt carrot and sticky policy to get maximum output. जो मल्टीनेशनल कंपनी एम एन सीज होती हैं वो अडॉप्ट करती हैं कैरेट एंड स्टिक की पॉलिसी, जिसमें रिवॉर्ड और punishment policy to get maximum output, मतलब उनको ज़्यादा आउटपुट मिले, ज़्यादा रिजल्ट मिले, ज़्यादा फ़ायदा मिले। Next, carry matters with high hand.
To deal with a person strictly, किसी से सख्ती से निपटना, उसके लिए हम यूज़ करेंगे carry matters with high hand. The police carry matters with high hand. जो पुलिस होती है वो किसी भी मैटर को हाई हैंड से कैरी करती है, मतलब सख्ती से कैरी करती है। Next, cast a slur. Cast, cast a slur is to bring disgrace. To cast a slur, to bring disgrace, अपयश का कारण बनना। टू हार्म समवन्स रेपुटेशंस, आप किसी की रेपुटेशन को ख़राब कर रहे हो और you are the reason of it, तो cast a slur to bring disgrace. Taking bribe could cast a slur on the honour of your family. रिश्वत लेना ये आपके लिए एक, आपकी फैमिली के लिए एक स्लर ऑन ऑन स्लर बन सकता है, cast a slur being a disgrace, अपमान का कारण बन सकता है। Next, cave in. Cave in होता है झुक जाना, yield. One must not cave in under pressure और टेम्पटेशन। किसी को भी प्रेशर में, टेम्पटेशन में या किसी भी स्ट्रेस में या प्रॉब्लम में केव इन नहीं करना चाहिए, झुकना नहीं चाहिए। Next, chapter and verse. Chapter and verse is in full details, पूर्ण विवरण के साथ। I can not narrate the whole incident in chapter and verse. मैं उस इंसिडेंट को चैप्टर एंड वर्स में नरेट नहीं कर सकता, बता नहीं सकता, मैं उसको हर एक डिटेल को नहीं बता सकता। Next, cheek by jowl, close together, साथ साथ। Many poor people live cheek by jowl in a small room. जो बहुत, जो गरीब लोग होते हैं वो एक ही कमरे में बहुत सारे लोग रहते हैं, तो एक स्मॉल रूम में many people lives in a, मतलब गरीब लोग, many poor people live cheek by jowl, साथ के साथ बहुत ज़्यादा पास रहते हैं एक छोटे से कमरे में। Next, child's play. Child's play is a very easy task, मतलब ये बहुत आसान टास्क है, मतलब it's a child's play task, बच्चों का खेल। It's not a child's play to address a crowd. ये एक बच्चों का खेल नहीं है कि आप क्राउड को एड्रेस कर सको, मतलब भीड़ को संभाल सको, भी, भी, भीड़ का, अम, अच्छे से एड्रेस कर सको। तो ये हो गया चाइल्ड्स प्ले और very easy task. Next, clinch to clinch the issue. Clinch the issue है टू क्लियर द कंट्रोवर्सी, विवाद ख़त्म करना। कोई भी इशू है चल रहा है उसको ख़त्म कर देना। The college administration clinch the issue by accepting the demands of the student. जो कॉलेज, कॉलेज के एडमिनिस्ट्रेशन थे उन्होंने स्टूडेंट्स की डिमांड को माना और जो वो इशू था उसको क्लिंच करा। Next, clip one's wings to weaken the power, पर कतरना, अपने ही पंख को काट देना, मतलब पावर को कम कर देना। Clip one's wings, wings मतलब पंख, टू Weaken the power. Sonia Gandhi clipped the wings of some ministers by withdrawing the power delegated to them. Sonia Gandhi ने कुछ मिनिस्टर्स के विंग्स को कट कर दिया, क्लिप कर दिया, कैसे? पा-, उनकी पावर्स को लेके। क्लोज शेव, क्लोज शेव होता है नैरो एस्केप, बाल बाल बचना, किसी भी चीज़ से बाल बाल बच गए, उसके लिए हम यूज़ करते हैं close shave. His family had a close, close shave in the bus accident. उसकी जो फैमिली थी वो एक्सीडेंट से बाल बाल बच गई। Next word is cloven hoof. Cloven hoof होता है सिंबल ऑफ डिसग्रेस और एविल अटेंशन, असम्मान और शैतानी इरादे का प्रतीक। किसी का जो इरादा है वो बेकार है, एविल है, मतलब खतरनाक है, उसके लिए हम यूज़ करेंगे cloven hoof. Usually some or other leader of BJP shows cloven hoof to BJP leaders. Some or other leader of BJP show, shows cloven hoof to BJP leaders. मतलब किसी का इरादा इतना खराब है कि वो अपने ही लीडर्स के लिए क्लोवन हूफ है, मतलब एक असम्मान और शैतानी इरादा रखता है। नेक्स्ट कोक अ स्नूक। कोक अ स्नूक होता है असम्मान प्रकट करना, किसी की डिसरिस्पेक्ट करना, टू शो इम्प्यूडेंट कंटेम्प्ट। आप ओपनली, अ, डिसरिस्पेक्ट कर रहे हो किसी को, तो उसके लिए हम यूज़ करेंगे cock a snook. Openly show disrespect for someone and something, to show impudent contempt, असम्मान प्रकट करना। He refused to accept the award cocking a snook at the Filmfare Award jury. उसने उस अवार्ड को लेने से अस्वीकार कर दिया और कॉकिंग अ, और वो एक फिल्म, फिल्म फेयर अवार्ड जूरी के लिए असम्मान का असम्मान था उनके लिए। नेक्स्ट कॉक श्योर। कॉक श्योर होता है वेरी श्योर एंड सर्टेन, सुनिश्चित होना। I am cock sure we will win the match, मतलब आपको कंफर्म है, आप बहुत श्योरिटी से कह रहे हो कोई चीज़ कि हाँ आज हम मैच जीतेंगे। Next cold reception is not a, not a hearty welcome, जो गर्म जोशी से भरा स्वागत ना हो। आप कहीं पे जा रहे हो और आपका वेलकम अच्छे से ना किया जाए तो हम, आप यूज़ करोगे cold reception. We were very unhappy when we were given cold reception at his marriage party. उसकी मैरिज पार्टी पे हमें कोल्ड रिसेप्शन मिला, उससे हम बहुत अनहैप्पी हैं। Next come across. Come across होता है मीट बाय चांस, आप किसी से ऐसे ही अचानक से मिल जाते हो तो उसके लिए हम यूज़ करेंगे come across. I come across a problem and I was solving the equation. जब मैं इक्वेशन को सॉल्व कर रही थी तो I am come across a problem, मेरे सामने एक प्रॉब्लम आ गई अचानक से।
कम होम टू मतलब टू अंडरस्टैंड, समझ में आना। At last it come home, we got the correct answer. At last हमें समझ आया और हमने करेक्ट आंसर को करेक्ट किया, मतलब करेक्ट आंसर आ गया। Next, come in handy. Come in handy is to you to be useful, काम का होना। This opener comes in handy when we need to open this container. जब हम इस कंटेनर को ओपन कर रहे थे तो ये जो ओपनर है वो कम्स इन हैंडी मतलब काम, काम का होना, ये काम आ गया हमारे। Come to pass, come to pass a difficult situation, किसी घटना का होना। The accident came to pass due to the negligence of the driver. Driver की लापरवाही से accident came to pass, a difficult situation, किसी घटना का होना, कोई घटना हो गई ड्राइवर की, ड्राइवर की लापरवाही से। Next, come true. Come true is to prove true, सही साबित होना। किसी चीज़ अगर कोई चीज़ अगर सही साबित हो गई तो हम उसके लिए यूज़ करेंगे come true. My dreams have come true as I have got to selected, as I हो as I have got selected, मैं सेलेक्ट हो गया, मेरा ड्रीम पूरा हो गया। Next, cool one's heel, to be kept waiting, इंतज़ार कराया जाना। We sat down and cooled our cooled our heels for the minister who didn't turn up. किसी के लिए वेट करना, काफ़ी टाइम से वेट कर रहे हो, इंतज़ार कराया जाना, उसके लिए हम करते हैं cool one's heels. We sat down and cooled our heels for the minister who didn't turn up. हम बैठे रहे और वेट करते रहे मिनिस्टर का क्योंकि वो आ ही नहीं रहा था। नेक्स्ट वर्ड है हमारा कॉर्पोरल पनिशमेंट। कॉर्पोरल पनिशमेंट होता है बॉडीली पनिशमेंट। जब हम किसी को पनिश करते हैं फिज़िकली, मतलब आप उसको मार के या फिर मार के या बीट करके उसको पनिश करते हो, शारीरिक दंड पहुंचाते हो, तो उसके लिए हम बोलते हैं कॉर्पोरल पनिशमेंट। इसका एग्जाम्पल है corporal punishment is banned in school. Schools में इसको बैन कर दिया गया है। मतलब अगर आप स्कूल में किसी को पनिश करते हो बॉडीली तो वो बैन हो चुकी है वो चीज़। Next, count chickens before they are hatched, to anticipate profit beforehand. पहले से लाभ का विश्वास कर लेना कि आपने वो चीज़ करी, कंप्लीट नहीं करी है, लेकिन आप उस आप उस पर सोच रहे हो कि आपको बेनिफिट अच्छा मिलेगा, प्रॉफिट अच्छा मिल जाएगा। तो ये होता है काउंट, पहले ही चिकन्स को काउंट करने लगे जब तक वो हैच करते। Don't dream of profit now as it is futile to count your chickens before they are hatched. अभी से अपना प्रॉफिट मत सोचने लगो और ये अभी असफल हो जाए, असफल है, व्यर्थ है काउंट करना chickens before the before they are hatched. Futile मतलब होता है असफल। Next, cross one's mind. Cross one's mind होता है to occur to oneself, अचानक दिमाग में आना। अचानक से अगर कोई चीज़ दिमाग में आ जाती है तो उसको हम बोलते हैं cross one's mind. I was resting when suddenly a new idea cross my mind. मैं रेस्ट ही कर रही, कर रहा था या कर रही थी कि मेरे दिमाग में एक आइडिया आया, एक idea cross in my mind हुआ, मतलब अकर हुआ, अचानक से दिमाग में आ गया। Next, curry favour. Curry favour होता है to win favour by flattery, चाप चापलूसी करना, खुशामद करके करके कृपा का पात्र बनना, मतलब आप उसकी चापलूसी कर रहे हो, उसकी तारीफ़ कर रहे हो, फ्लैटरी वर्ड्स का यूज़ कर रहे हो, तो वो होता है curry favour. Many developing countries curry favour with America. काफ़ी डेवलपिंग कंट्रीज जो होते हैं जो डेवलप कर रही हैं अभी, वो अमेरिका के करी फेवर करती है, मतलब उसकी फ्लैटरी करती है, उसकी चापलूसी करती है। Next, curtain lecture. Curtain lectures वो लेक्चर होते हैं a private scolding by wife to her husband. जो एक कर्टेन लेक्चर्स वो लेक्चर्स होते हैं जो कि बहुत सीक्रेटली प्राइवेटली एक वाइफ अपने हस्बैंड को देती है, अकेले में पति को दी, दे दी गई डांट। Don't tell me that your father has never got any curtain lecture in his life. मुझे ये मत कहना कि तुम्हारे फादर ने कभी भी कोई कर्टेन लेक्चर नहीं लिए अपनी लाइफ में। Next, cut both ends. Cut both ends होता है to argue in support of both sides of the issue, मतलब आप दोनों तरफ से सपोर्ट कर रहे हो, अगर किस दो पक्षों के बीच में दोनों पक्षों को सपोर्ट कर रहे हो। Mahesh always cuts both ends, hence he has neither friends nor foes. Mahesh दोनों साइड से रहते हैं, ना तो उसका कोई दोस्त है ना कोई उसका दुश्मन है। Next, cut the Gordian knot. Cut cut the Gordian knot होता है to solve a difficult problem. आप कोई प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहे हो जो कि बहुत डिफिकल्ट है, उसके लिए हम करते हैं cut the Gordian knot. The national leaders cut the Gordian knot by making India secular country. जो नेशनल लीडर्स थे हमारे, उन्होंने गोर्डियन नोट को कट किया by by making India secular country, India को एक सेक्युलर कंट्री बना के। Next, cut throat. Cut throat होता है कठिन, tough. We face cut throat competition in every field. हम किसी भी Competitive exam या कॉम्पिटिटिव फील्ड के अंदर एक कट थ्रोट कॉम्पिटिशन को देखते हैं। Damp squib. Next, damp squib. Damp squib होता है complete failure through earlier earlier thought to be existing, पूर्ण असफलता जो लगता था उत्तेजनात्मक होगी। हमने सोचा था कि अच्छा होगा लेकिन वो अच्छा नहीं हुआ, वो एक एक कंप्लीट फेलियर निकला।
The performance of team India turn out to be damp squib. जो परफॉर्मेंस थी टीम इंडिया की वो डैम्प स्क्विब निकली, मतलब एक फेलियर निकली, असफल निकली। Next dance attendance upon. Dance attendance upon होता है to be in servile attitude all the time, चापलूसी करना, हाजिर हाज, हाजिरी हाजिरी करना बजाना। The mother in law wanted the lady to dance attendance upon her. जो मदर इन लॉ है वो चाहती है कि उसकी जो आ, जो उसकी बहू है या डॉटर इन लॉ है उसको वो डांस करे, डांस अटेंडेंस अपॉन हर, मतलब उसकी ही बात माने, उसकी ही चापलूसी करे, उसकी ही हा, हाजिरी बजाना, हाजिरी बजाए। ये हो गया dance attendance upon. Next word dark horse. Dark horse होता है अनएक्सपेक्टेड विनर, मतलब जिसके एक्सपेक्ट नहीं होता कि वो विनर बनेगा। ये हमने लास्ट वीडियोस में भी पढ़ा है अपनी। An unknown and independent independent candidate came out as a dark horse after the election. मतलब एक ऐसा कैंडिडेट जिसके बारे में कोई जानता नहीं था, लेकिन वो डार्क हॉर्स निकला एक इलेक्शन में, मतलब अनएक्सपेक्टेड विनर बन गया वो। Days of reckoning. Days of reckoning होता है time when the effect of one past mistake or misdeed catch up with one, जब भूतकाल में की गई गलतियों का असर दिखने लगे। डे डेज ऑफ रेकनिंग वो होता है कि आपने पास्ट में कुछ गलती करी और उसका रिजल्ट आपको अब मिल रहा है। You have been manipulating the account for long time, now now days of reckoning have come. आप जो तुमने मैनिपुलेटिंग मतलब अकाउंट्स में जो गड़बड़ की थी पिछले टाइम में, लंबे समय से तुम जो गड़बड़ करते आ रहे हो उसका भी now days of reckoning have come, मतलब वो दिन आ गया है जिससे उसका पता लग गया है कि तुमने क्या गलतियाँ करी थी। Next dead broke. Dead broke होता है पेनीलेस, दिवालिया, मतलब बिल्कुल पेनी दिवालिया निकल चुका है तुम्हारा। Due to recession he has become a dead broke. Dead broke मतलब हो गया कि सब कुछ ख़त्म हो गया, जो भी तुमने कुछ काम स्टार्ट किया था वो उस वो बिल्कुल ख़त्म हो चुका है, उसमें कोई प्रॉफिट नहीं हुआ है तुम्हारा, तुम dead broke. Dead broke business होते हैं। Next die hard. Die hard होता है परिवर्तन के खिलाफ दृढ़ता से होना। He is die hard fan of Devanand, मतलब डाई हार्ड फ़ैन है वो देवानंद का, उसको मतलब इतना डाई हार्ड फ़ैन है मतलब कि वो चेंज नहीं कर सकता, चाहे कोई भी हीरो आए, कोई भी एक्ट्रेस आए, कुछ भी आए, वो उसका सिर्फ वो देवानंद पे ही स्टिक करेगा, तो मतलब वो एक डाई हार्ड फ़ैन है। Next dig one's own grave, अपनी ही कब्र खोदना। To do something which causes you harm, ऐसी चीज़ करना जिससे तुम्हें ही हार्म हो रहा है, तुम्हें ही मुसीबत, तुम ही मुसीबत में पड़ रहे हो। You are digging your own grave by writing your password in your diary. अपनी डायरी में तुम पासवर्ड लिख रहे हो तो इसका मतलब ये है कि तुम अपनी ही ग्रेव खोद रहे हो, क्योंकि क्योंकि वो पासवर्ड तो कोई भी पढ़ सकता है और तुम्हारे जो भी प्राइवेट मैसेजेस में प्राइवेट इन्फो है वो लीक कर सकता है। तो next dog's life. Dog's life होता है वेरी मिजरेबल लाइफ, कष्टदायक जीवन। अगर आपकी लाइफ में बहुत डिफ़िकल्टीज़ हैं, प्रॉब्लम्स हैं, वो बहुत मिजरेबल है, तो उसके लिए हम बोलते हैं डॉग्स लाइफ कि ये डॉग्स लाइफ है। Due to unchecked inflation the poor are living a dog's life. जैसे कि प्राइस के रेट बढ़ते रहते हैं, इन्फ्लेशन क्या होता है, प्राइस के रेट बढ़ते हैं, किसी भी चीज़ के अगर रेट बढ़ गए हैं तो इन्फ्लेशन हो गया, तो वो पुअर, जो पुअर पीपल होते हैं उनके लिए एक डॉग्स लाइफ बन जाती है। डबल डीलिंग, डबल डीलिंग होती है धोखेबाजी का कार्य। Deceitful action, the double dealing of the lawyer was exposed by a sting operation. Sting operation होता है कि जिसमें आप जो भी झूठ बोल रहे होते हो वो पकड़ा जाता है। तो जो लॉयर था उसके वो एक्सपोज हो गया स्टिंग ऑपरेशन से, जो कि डबल डील कर रहा था, मतलब धोखेबाज कर धोखेबाजी कर रहा था, करप्ट था। Next double edged sword. Double edge sword होती है act that will harm one less as well as the others, one self as well the, मतलब अपने आप को भी नुकसान पहुंचाना और दूसरे को भी। जैसे करप्शन एक ऐसी चीज़ होती है कि आप करोगे तो भी नुकसान और जिसके साथ कर रहे हो उस, उसका भी नुकसान। तो कर, corruption is a double edge sword for the public well as the government. अगर गवर्नमेंट पैसे लेके नौकरी लगा रही है, जॉब लगवा रही है, तो एक वो आपके लिए भी एक स्वॉर्ड है एक साइड से और दूसरी साइड से गवर्नमेंट के लिए भी। Next down and out. Down and out होता है लैकिंग फंड्स, रिसोर्सेज और प्रोस्पेक्ट्स। फंड, संपदा इत्यादि की कमी होना। He was down and out when his factory was burn to the ground. वो डाउन एंड आउट हो गया, मतलब उसका फंड्स ख़त्म हो गए, संपदा ख़त्म हो गई, जो भी उसने लगाया था वो सब ख़त्म हो गया जब उसकी फैक्ट्री में आग लग गई। Next down in the mouth. Down in the mouth होता है filled with melancholy, melancholy and despondency, दुख एवं निराशा से भरा हुआ। She was down in the mouth when she saw her husband dead body. जब अपने, उसने अपने हस्बैंड की डेड बॉडी देखी तो वो डाउन इन माउथ हो गई, मतलब वो इतना इमोशनल दुख से निराशा, निराश, निराशा हो गई, मेलनकोली, डेस्पोडेंसी हो गई। तो उस सिचुएशन के लिए हम यूज़ करते हैं down in the mouth, unhappy, sad. तो ये हो गया डाउन इन द माउथ। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो please like, subscribe and share. Thank you.